बनाते हैं बच्चों का टिफ़िन, जो सुबह एकदम जल्दी झटपट से बन जाता है और जल्दी आप बच्चों के टिफ़िन में दे भी सकते हैं और बच्चे इसे बहुत चाव से खा भी लेते हैं। इसमें बहुत सारा प्रोटीन्स भी है, vegetables है और आपका मन चाह paneer भी आप डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पर सिंपल से कुछ vegetables ले लिया, जैसे कि गाजर और कैप्सिकम, और इसको मैंने वाइट ऑयल में हल्का सा फ्राई कर लेती हूँ और इसको ना कवर कर करके आप फ्राई कीजिएगा और मीडियम टू लो में ही रखिएगा, क्योंकि ये मुझे गोल्डन ब्राउन नहीं चाहिए। इसको सिर्फ हल्का सा गला देना है, क्रंचीनेस पूरा एकदम निकाला नहीं है। देख पा रहे हैं vegetables थोड़ा सा गल चुका है, लेकिन पूरी तरह से गला हुआ नहीं है। इसको सिंपल आप ऐसे ही लो फ्लेम में फ्राई करते रहिए, तो कभी-कभी ज़रूरत पड़े तो कवर कर दीजिए। इससे क्या होगा ना, ये जो गाजर है ये थोड़ा सा हार्ड वेजिटेबल है और जल्दी से गल जाता है, और थोड़ा सा नमक डालने से तो ये झटपट से बन भी जाता है। चलिए, मेरा vegetables अभी ऑलरेडी फ्राई हो चुका है। अभी इसमें ऐड कर देते हैं paneer. Paneer को मैंने अलग से फ्राई नहीं किया है, मैंने इसको सिंपल से क्यूब्स में काट लिया है। आपको अगर मन चाहे तो आप जैसा आपको शेप चाहिए, जैसे ट्रायंगल हो गया, रेक्टेंगल हो गया, जैसा आपको शेप है मन चाहे वैसा आप काट सकते हैं। और vegetables चाहे तो यहाँ पर आप कैबेज भी डाल सकते हैं। तो paneer मैंने सारे ऐड कर दिए। अभी अच्छी तरह से चला के इसे मिक्स कर लेते हैं। हाँ, सावधानी से मिक्स कीजिएगा क्योंकि paneer एकदम सॉफ्ट है, इसको फ्राई नहीं किया है। तो मैंने इसको अच्छी तरह से मिक्स कर दिया। इसमें ना ज़्यादा मसाला भी नहीं डलती है। अभी इसमें ऐड कर देते हैं ब्लैक पेपर पाउडर, मतलब काली मिर्च का पाउडर। ये देने से इसका टेस्ट बहुत ही बेहतरीन होता है और इसमें ज़्यादा मसाला भी नहीं डलती है और सिंपल वे में ये बहुत अच्छा लगता है। मतलब जैसे आप खाएंगे, जैसे paneer का स्वाद आपको आएगा अलग से ही, गाजर का फ्रेश का जो स्वाद है उसका भी आपको फील होगा। मसाला ज़्यादा देंगे तो ये सारे जो फ्लेवर्स हैं मसाले में डूब जाता है, तो इसका जो फ्लेवर्स है नेचुरली आपको नहीं मिलता है। तो ये एक ऐसा stir fried vegetables है, कोई भी खा सकता है, बहुत ही हेल्दी होता है और इसमें ज़्यादा मसाला भी नहीं डलती है, बहुत जल्दी और झटपट से बन जाता है। अभी इसमें ऐड कर देते हैं रेड चिली फ्लेक्स, मतलब कूटा हुआ दरदरा सा कूटा हुआ लाल मिर्च का पाउडर। जितना तीखा आपको खाना है वैसा आप दीजिए, अगर आपको नहीं खाना है तो ये स्टेप आप स्किप कर सकते हैं। बस इसको अभी मिक्स कर देंगे तो हम लोग का आज का रेसिपी है तैयार। इसको गर्मा गर्म सर्व कर सकते हैं, रोटी, पराठा, चपाती, इसे ऐसे भी टिफ़िन भी दे सकते हैं, बच्चे बहुत मज़े से खाते हैं। तो आज का रेसिपी आप लोगों को कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अच्छा लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा करके शेयर कीजिएगा और कम आपका कमेंट बहुत ही मायने रखता है। मैं हर एक का कमेंट का आंसर देने का कोशिश करती हूँ। और आप चाहें तो इसमें अंडा भी दे सकते हैं, जैसे अंडा का भुर्जी बना लिए, अंडा का भुर्जी बना के भी ऐड कर सकते हैं। आप चाहें तो चिकन भी इसमें फ्राई करके डाल सकते हैं, जैसा आपको मन चाहे वैसा आप चेंजेस ला सकते हैं। चलिए इसे कर देते हैं सर्व। बच्ची मेरी आज स्कूल नहीं गई थी, छुट्टी था उसका, तो संडे का सुबह मैं बना रही हूँ। तो सुबह सुबह ये वाला ब्रेकफास्ट मेरे बच्चे को बहुत पसंद है।
आप भी ट्राई करके देखिएगा, आपके बच्चों को भी ज़रूर पसंद आएगा। चलिए आज के लिए इतना है, फिर मिलते हैं नया और सिंपल सा रेसिपी लेके, ताकि आप भी इसी तरह से बना के इसे इंजॉय कर सकें। चलिए आज के लिए इतना है, फिर मिलते हैं। Till then bye bye and take care. फ़िलहाल मैं तो इसे इंजॉय करती हूँ।